रूस के राष्ट्रपति Vladimir Putin की एक अनाउंसमेंट क्या पश्चिमी देशों के लिए बहुत बड़ी चेतावनी है? क्या न्यूक्लियर हमले के अनाउंसमेंट के बाद से एक युद्ध में बड़ा भयंकर रुख सामने आने वाला है? नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News18 के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में। मैं हूं रीनू यादव। लगातार आप देख रहे हैं कि ukraine और रूस के बीच में जिस तरीके से संघर्ष जारी है, उसके बाद से Vladimir Putin की एक अनाउंसमेंट ने सभी को चौंका कर रख दिया है। दरअसल न्यूक्लियर हमले की चेतावनी दे दी है putin ने, और इस हमले की चेतावनी के दौरान उन्होंने एक महत्वपूर्ण बैठक बुलाई और उस बैठक में उन्होंने जो परमाणु हमले हैं उसमें कुछ नियमों में बदलाव करने की बात कही गई है। दरअसल रूस को बचाने के लिए ये बहुत ही जरूरी है, ये कहना है Vladimir Putin का। रूसी राष्ट्रपति Vladimir Putin ने एक बार फिर से पश्चिमी देशों को परमाणु हथियारों के इस्तेमाल की धमकी दी है। putin ने राजधानी moscow में बुधवार को एक बैठक बुलाई और इस बैठक के दौरान उन्होंने सुरक्षा परिषद की बैठक में कहा है कि सरकार परमाणु हथियारों के इस्तेमाल से जुड़े नियम और शर्तों को बदलने के लिए तैयार है। putin ने यह भी कहा कि देश के परमाणु नियमों में कई नई चीजें जोड़ी जाएंगी। रूस के खिलाफ मिसाइल या फिर, अ, ड्रोन हमलों के खिलाफ परमाणु हथियारों का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। तो वहीं दूसरी तरफ रूसी इलाके में बड़े पैमाने पर मिसाइल या ड्रोन हमला होता है, जिससे देश की संप्रभुता पर गंभीर खतरा आ सकता है। तो इस दौरान भी रूस परमाणु हथियारों का इस्तेमाल कर सकता है। यानी कि अगर मिसाइलों से, अन्य तरीकों से, ड्रोन से भी हमला किया जाता है रूस में, तो परमाणु हथियारों का इस्तेमाल रूस कर सकता है। Vladimir Putin की बहुत बड़ी अनाउंसमेंट सुरक्षा परिषद की बैठक के, के दौरान। और यह भी कहा गया कि अगर कोई गैर परमाणु संपन्न देश किसी परमाणु संपन्न देश की मदद से कोई हमला करता है या परमाणु हमला करता है, तो इसे दोनों देश की तरफ से हमला करना माना जाएगा और उसके खिलाफ रूस सख्त कदम उठा सकता है। आपको देख, आप देखिए कि परमाणु नीति में बदलाव की मांग और ये बयान putin का तब आया है जब ukraine पश्चिमी देशों से रूस में दूर तक हमला करने वाली मिसाइलों को इस्तेमाल की इजाजत मांग रहे हैं। दरअसल जो ukraine को ब्रिटेन ने स-, अ, मिसाइलें दी हुई हैं, ये लंबी दूरी की घातक मिसाइलें हैं, लेकिन इनका इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ ukraine की सीमा के आसपास ही लगाया जा सकता है। और यही कारण है कि जो प्रतिबंध हैं, जो नियम हैं, उन्हें हटाने की मांग लगातार ukraine कर रहा था, यानी कि zelenskyy कर रहे थे। और इस मांग के बाद से Vladimir Putin का ये अनाउंसमेंट कि परमाणु हमला किया जा सकता है अपने देश को बचाने के लिए, ये वाकई में एक बहुत बड़ी चेतावनी है पश्चिमी देशों के लिए। ukraine इन मिसाइलों का इस्तेमाल रूस में नहीं बल्कि सिर्फ अपनी सीमा के भीतर ही कर सकता है, जिन मिसाइलों को ब्रिटेन ने दिया है सुरक्षा के लिहाज से। और यही कारण है कि बार-बार, अ, ukraine ये मांग कर रहा है कि जो प्रतिबंध लगाया गया मिसाइलों के इस्तेमाल के लिए, क्योंकि 300 किलोमीटर दूरी तक हमला कर सकती है।
और वो रूस में हमला करना चाहते हैं और लेकिन प्रतिबंध के कारण अभी कर नहीं पा रहे हैं, सुरक्षा नीति के तहत कर नहीं पा रहे हैं। और यही कारण है कि इस बार Vladimir Putin की बड़ी चेतावनी कहीं ना कहीं ukraine के साथ साथ पश्चिमी अन्य देशों के लिए भी है कि अगर पश्चिमी देश ukraine की मदद करते हैं, कोई हमला होता है, रूस की संप्रभुता पर अगर कोई खतरा पैदा हो सकता है, तो यहाँ पर न्यूक्लियर हमले के लिए रूस पूरी तरीके से तैयार है। और जो सुरक्षा परिषद की बैठक के दौरान न्यूक्लियर हमले की, न्यूक्लियर के इस्तेमाल की जो बात रखी गई है कि अगर कोई भी घातक हमला हुआ तो ये परमाणु हमला करने के लिए रूस पूरी तरीके से तैयार है। ये चेता दिया गया है पश्चिमी देशों के लिए को भी और ख़ास तौर पर ukraine को भी। बाकी इस पर आपकी क्या राय है? तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए नेटवर्क की टीम के साथ। नमस्कार।